नमस्कार आप सभी का अगेंस्ट क्रेप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत यदि पुलिस अधिक्षक कार्याले, SP कार्याले से यदि 100 समय वांचित सूचना परदान नहीं की जाती है तो क्या करेंगे तो चलिए जो इस चैनल से पहली बार जुरे हुए हैं वो अबस सब्सक्राइब कर लें तथा बैल आइकन को दवा कर आल पर भी क्लिक कर लेंगे तथा एक दूसरे को शेयर अबस्ट करेंगे फेस्बुक, वाट्सअप, इंस्टाग्राम जहां हो आप सेयर करें जिससे हर भारतिय को इसकी जानकारी हो सके तथा एक लाई कबस कर देंगे तो चलिए हम लोग जानेंगे यदि यस्बुक कारियाले से वांचित सुचनास वा समय प्रदान नहीं की जाती है तो हम लोग पुलिस उपमहानरक्षक कारियाले या डियाईजी कारियाले के समक्ष आप प्रद्थम अपील कर सकते हैं तो जिनने या प्रद्थम अपील का फॉर्म होगा वो फॉर्म भर देंगे प्रपत्रचो में या सादे कागज पर भी प्रपत्रचो लिखकर आप प्रद्थम सेवा में प्रथम अपीलि पता दिकारी पुलिस रूप महालरक्षक या डियाजी कारियाले लिख देंगे अपना डियाजी साहब का पता देंगे जो भी हो अपना नाम पुरा पता लिखेंगे लोग सुचना पता दिकारी जिसके खिलाप आप अपील कर रहे हैं लिख देंगे लोग सूचना पता दिकारी से पुलिस अधिक्षक यदि नाम जानते होंगे अपने स्पी साहब का तो उसका नाम भी ब्रैकेट में लिख सकते हैं पुलिस अधिक्षक कार्याले का पूरा पता पीन काउड़ा बस देंगे यदि कोई निरने प्राप्त नहीं किति थी जब आप RTI लगाये होंगे उस कितिति का नाम देना है यहां सूचना व्योरावार देना है मैंने अपनी मां के नाम मानवाधिकार आयोग में एक ओपी परवारी की शिकायत किया था जिसके जांच परतिवेदन की मैंने पर्मानिच अपरति की मांग की थी इसी पर्थम अपील अवश्र कर देंगे तथा प्रपत्र कौं में आवेदन समर्पित करने के बाद 30 दिन पूरा होने किती थी यदि 22 को आप किये हैं तो 23 को एक माह होता है तो आप 23 दे देंगे 30 दिन जोड़के अपना डेट बठा देंगे अपील करने का कारण कोई निरने प प्राप्त हुआ हो तो उसका दिनांग पत्रांग दे के यहां आप इसमें सुचित कर सकते हैं मुझे कोई निरने प्राप्त नहीं हुआ था इसलिए यहां कोई निरने सुचना अपलब्ध नहीं कराई गई है का मैंने वर्णन किया है अपील का आधार तो अपील का आधार सो समय वांचे सूचना अपलब्द नहीं कराई गई इसमें दोसी के विरुद उचित करवाई करने की किरपा की जाए या जो भी आपका कंडिशन हो इस तरह आप यहाँ पे लिख सकते हैं अपील दायर करने की तिति थी साथ दिन के अंदर आपको प्रथम अपील दायर करना पड़ता इसलिए यहाँ 24-2021 मैंने दिया है प्रार्थना या राहत क्या चाहते हैं तो वांचे सूचना सिक्र उपलब्द करवाने के बारे में मैंने अनुरोथ किया था इसके साथ आप घोषना पत्र लगा देंगे कि मैं घोषित करता हूँ कि जहां तक मेरी जानकारी या एवं विश्वास है की दी गई सुचना व्यारा सत्थ है अपना हस्ता अक्षर पुरा पता मुवाइल नंबर दे देंगे प्रपत्र को जो आप भेजे होंगे उसकी रसीद, आक रसीद, एवं सुल्क वस्टल ओडर या जिस भी तरह आप सुल्क दिया होंगे उसकी छाप परती लगाकर एटेस्टेट करके शको आप डियाईजी कारियाले से अवश्य प्रथम अपील कर सूचना प्राप्त कर सकते हैं जैहिन आप सभी को इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद